हेलो फ्रेंड्स, यूजीसी नेट के आंसर की आने के बाद हम सभी ने उसमें से कुछ गलत प्रश्न प्राप्त किए हैं और हम उस पर ऑब्जेक्शन फाइल करना चाहते हैं। तो ऑब्जेक्शन फाइल करने की डेट आज 11 बजे तक है। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे प्रश्न बताऊंगा जिसमें आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं और 100% ऑब्जेक्शन आपका माना जा सकता है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे प्रश्न बताऊंगा जिसमें आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। इसमें से कुछ प्रश्न भूगोल विषय के हैं और कुछ प्रश्न हैं फर्स्ट पेपर के। यह वीडियो संबंधित है 20 जून 2019 की परीक्षा की सेकंड पाली से, जो कि भूगोल विषय की परीक्षा थी, उसके साथ जो फर्स्ट पेपर में प्राप्त हुआ था उसके क्लेम के बारे में बात कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने लगभग छः ऐसे प्रश्न निकाले हैं जिन पर ऑब्जेक्शन फाइल किया जा सकता है। अगर आप ऑब्जेक्शन फाइल करना चाहते हैं तो किसी का भी इंतजार मत करिए। किसी भी प्रश्न पर जितने ज़्यादा ऑब्जेक्शन फाइल होंगे उस पर उतना ज़्यादा केयर किया जाएगा और अगर ऑब्जेक्शन मान्य होता है तो आपका पैसा भी वापस कर दिया जाएगा। अगर आपके पास ऑब्जेक्शन फाइल करने के पैसे नहीं हैं तो अपने दोस्तों से, अपने ग्रुप में सहयोग लेकर ऑब्जेक्शन को करिए, लेकिन इसे करिए ज़रूर, क्योंकि हो सकता है कि आप एक दो नंबर से ही पीछे रह जाएं, आपको आपका लक्ष्य नेट या जे प्राप्त ना हो। इसलिए तैयार हो जाइए, क्योंकि बाद में फिर आपके पास कोई मौका नहीं बचेगा। अगर किसी अगर किसी प्रश्न पर आपको ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन तो कैंसिल हो जाएगा, इसके सबको कॉमन नंबर मिल जाएंगे, तो भी आप उस पर ऑब्जेक्शन फाइल करिए, क्योंकि अगर ऑब्जेक्शन फाइल नहीं करेंगे, वो क्वेश्चन कैंसिल नहीं होगा, तो जिनका वो क्वेश्चन आंसर की के हिसाब से सही है उनको दो नंबर एक्स्ट्रा मिल जाएंगे, आपको दो नंबर कम मिलेंगे, तो तब भी आप पीछे हो सकते हैं। इसलिए जो भी करना है आज की डेट में करना है। इसमें से पहला प्रश्न है, देखिए फर्स्ट पेपर का, यहाँ पे किसी धनराशि पर चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर तीन वर्ष का साधारण ब्याज दो हज़ार की धनराशि है। अब ऐसा समझिए कि किसी भी धनराशि पर अगर चार प्रतिशत साधारण ब्याज की दर पे वार्षिक ब्याज दो हज़ार रुपये होता है तो धनराशि कम से कम चालीस पचास हज़ार तो होनी ही चाहिए। यहाँ पे कोई भी ऑप्शन सही नहीं, क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम जो राशि दी गई है वहाँ पे आठ हज़ार, एक हज़ार, पच्चीस सौ और पैंतीस सौ रुपये दी गई। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन ही गलत है, इसके बारे में तो सबको लगभग कन्फर्म ही होगा, तो इस पर आप ऑब्जेक्शन फाइल कर सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है, मीडिया से होने वाले मनोरंजन से समाज के सांस्कृतिक स्तर में वृद्धि नहीं होती। तर्क है कि मीडिया से होने वाला अधिकांश मनोरंजन पलायनवाद को बढ़ावा देता है, ना कि अंतर्वस्तु के गुणवत्ता को। इसमें यूजीसी द्वारा, एनटीए द्वारा फर्स्ट ऑप्शन को सही माना गया है, जिसमें ए और आर दोनों सही है, ए आर की सही व्याख्या करता है, लेकिन हमारे हिसाब से इसे नंबर फोर होना चाहिए, ए गलत है और आर सही है। ऐसा इसलिए कि मीडिया से होने वाला मनोरंजन समाज के सांस्कृतिक स्तर में वृद्धि करता है। जैसे आप अपनी कंट्री की ही बात कर लें, हमारे यहाँ का जो पहले पहनावा था वह जब हमने टीवी में, मूवीज में, धारावाहिक में हमने ऐसा देखा कि लोग वेस्टर्न कल्चर जैसा पहन रहे हैं, वेस्टर्न पहनावा, वेस्टर्न म्यूजिक, ये सब आया, तो हमारे समाज में भी वेस्टर्न पहनावा, jeans, T shirt, western music, pop music, ये सब कुछ चलने लगा। तो हमारे समाज के तो हमारे समाज के सांस्कृतिक स्तर में, हमारे कल्चर में वृद्धि हुई है और होती है। मीडिया से होने वाले मनोरंजन से सांस्कृतिक स्तर में वृद्धि होती है।
संस्कृत में बदलाव होता है, कुछ नई चीज़ें आती हैं, कुछ अच्छाइयाँ आती हैं, कुछ बुराइयाँ भी साथ में आती हैं। और सांस्कृतिक स्तर में वृद्धि की अगर दूसरे तरीके से, मोरल तरीके से बात करें तो जैसे हमने मीडिया से मनोरंजन किया, देखा हमने कि रामायण, महाभारत और दूसरे भक्तिमय सीरियल हमने देखे, तो वहाँ पे भी लोगों के मन में एक भावना जागती है तो हमें कि हमें ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। बहुत सारी मीडिया के माध्यम से बहुत सारी कहानियाँ, बहुत सारी फिल्में हमें दिखाई जाती हैं जहाँ पे अच्छाई की बुराई पर जीत को दिखाया जाता है। तो इसका मतलब यही हुआ कि इस, इसके माध्यम से समाज के सांस्कृतिक स्तर में, उसकी सोच में, उसकी समझ में, उसके पहनावे में, उसकी पसंद में मीडिया के माध्यम से बदलाव होता है। तो मीडिया के माध्यम से मनोरंजन से समाज के सांस्कृतिक स्तर में वृद्धि नहीं होती, यह बिल्कुल गलत बात है। तो आप इस पर भी OBJECTION फाइल कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप OBJECTION फाइल नहीं करेंगे तो सुनवाई होना मुश्किल है। जिस समय मेरा जे आर एफ हुआ था उस टाइम भी ऐसे ही होता था। हमेशा ऐसा होता है कि अगर जिस क्वेश्चन पे आप फाइल नहीं करेंगे तो उस पर ज़्यादा सुनवाई होने की संभावना नहीं है। हमारे समय में तो एक बार रिवाइज रिजल्ट भी आया था, रिजल्ट आने के बाद रिवाइज रिजल्ट आया, उसमें लोगों के आठ आठ दस दस नंबर तक बढ़े थे, मामला कोर्ट तक चला गया था। तर्कवाक्य कुछ पेड़ हरे हैं, निम्नलिखित में से किन तर्कवाक्यों के समतुल्य है? तो इसमें समतुल्यता सिर्फ एक से बनती है, अनेक पेड़ हरे हैं, ऑप्शन ए यानी कि तीन नंबर सही होना चाहिए। जबकि आयोग ने इसमें ए बी सी डी चारों बताया है ऑफिशियल में। और यहाँ पे कुछ पेड़ हरे हैं तो कुछ हरी वस्तुएं पेड़ हैं ऐसा तो नहीं कह सकते, हरी वस्तुएं दूसरी चीज़ें भी हो सकती हैं, जरूरी नहीं कि हरी वस्तु जो हो पेड़ ही हो। कुछ हरी वस्तुएं पेड़ हैं, इसकी समतुल्यता कुछ पेड़ हरे हैं से नहीं हो सकती है। कुछ हरी वस्तुएं गैर पेड़ नहीं हैं, यानी कि पेड़ है, बात वही दोहराई गई है फिर से, ये भी सही नहीं है। पेड़ प्राय हरे होते हैं, इसकी समतुल्यता भी कुछ पेड़ हरे हैं से नहीं हो सकती, क्योंकि कुछ पेड़ हरे हैं हम इसकी बात कर रहे हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि ऐसा नहीं कहा जा सकता इस आधार पे कि पेड़ प्राय हरे ही होते हैं, पेड़ भूरे हो सकते हैं, पेड़ सूखे हो सकते हैं, किसी भी तरह से हो सकते हैं। केवल एक ऑप्शन मैच करता है कि अनेक पेड़ हरे हैं, इसकी समतुल्यता सिर्फ एक जगह से बैठ रही है, तो इस पर भी आप OBJECTION फाइल कर सकते हैं। चौथा है पैराग्राफ का क्वेश्चन। यहाँ पे आप देखेंगे तो इस गद्यांश में किसका समीक्षात्मक विश्लेषण किया गया है। यहाँ पे आप पैराग्राफ को पढ़िए, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बार बार मीडिया की स्वतंत्रता की बात की गई है, बार बार। उन्नीस सौ सत्तर के दशक में मीडिया को जिस बात से कठिनाई थी वह थी कदाचित स्वतंत्रता। फिर उसके बाद देखते हैं अगली लाइन में, पत्रकार जिस आधार पर कार्य कर रहे थे वह थी नकारात्मक स्वतंत्रता, परंतु अचानक जिस ओर महत्व दिया जाने लगा थी सकारात्मक स्वतंत्रता। देखिए बार बार स्वतंत्रता शब्द ही यहाँ पे आया हुआ है और पैराग्राफ में ये होता है कि जो शब्द मैक्सिमम बार आता है वही शीर्षक होता है। आयोग ने इसके लिए माना है मीडिया के सामाजिक उत्तरदायित्व के सिद्धांत को, जबकि यह शब्द इसमें सिर्फ एक या दो बार आया हुआ है।
यहाँ पे शुरू से आखिरी तक पत्रकारों की या मीडिया की स्वतंत्रता की बात की गई है। तो यहाँ पे जो ये पैराग्राफ है मीडिया की स्वतंत्रता के बारे में ही है, पत्रकारों की नियंत्रित स्वतंत्रता के बारे में ही पूरा पैराग्राफ है, क्योंकि स्टार्ट में इसकी बात की गई उन्नीस सौ सत्तर के दशक में इस बात से उन्हें कठिनाई हो रही थी कि उनकी स्वतंत्रता को नियंत्रित किया जा रहा है। पहले नकारात्मक थी, उसे अब सरकार नियंत्रण करके सकारात्मक दिशा में, अपने हिसाब से सकारात्मक दिशा में ले जाना चाहती है। जॉन मेरिल की बात की गई है कि मीडिया में सुधार चाहने वाले बाह्य समूह द्वारा अच्छी मंशा से किए गए प्रयास भी स्वहितान्वेषी होते हैं तथा ये तथा ये अपरिहार्यतः पत्रकारों की स्वायत्तता को न्यून करते हैं। इसे मीडिया की स्वायत्तता के बारे में प्रश्न उठता है। यहाँ पे भी पत्रकारों की नियंत्रित स्वायत्तता के बारे में ही बात की गई है। तो ऑप्शन फोर सही होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ बार बार पत्रकारों की स्वायत्तता, मीडिया की स्वतंत्रता की ही बात की गई है। मीडिया के सामाजिक उत्तरदायित्व के सिद्धांत की जो बात है वो यहाँ मध्य में है और बहुत थोड़ी सी है, इसलिए इसका उत्तर ये नहीं हो सकता। मैक्सिमम स्टूडेंट ने नंबर फोर ही किया है, लेकिन पता नहीं क्या सोच के आयोग ने नंबर थ्री को माना है। इस पर हम सबको ऑब्जेक्शन फाइल करना चाहिए। आपके फ्रेंड्स अगर ऑब्जेक्शन फाइल कर रहे हैं तो आप भी करिए अगर आप कर सकते हैं, क्योंकि जितने ज़्यादा ऑब्जेक्शन उतने ज़्यादा सुनवाई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये बहुत ब्लंडर क्वेश्चन है। आंकड़ों का तृतीयक स्रोत क्या है? अब इसे एनटीए ने माना है प्राथमिक और द्वितीयक स्रोत से प्राप्त जानकारी, जो कि पूरी तरह से गलत है। इसमें होना चाहिए नीति पत्रकों से संग्रहित आंकड़े। अब मैं ऐसा किस आधार पर कह रहा हूँ, मैं इसका आपको प्रूफ दिखाता हूँ। ये देखिए, यूनिवर्सिटी ऑफ मिनेसोटा की वेबसाइट है, अमेरिका की यूनिवर्सिटी बहुत पॉपुलर है। एग्जाम्पल ऑफ यहाँ पे टेरिटरी सोर्सेज के बारे में बात की गई है। These are sources that index, abstract, organize, compile or digest other source. Some reference material and text book are considered tertiary sources when their chief purpose is to list, summarize or simplify or simply package ideas and other information. Tertiary sources are usually not credited to a particular author. अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कहा जा रहा है कि वही सोर्स तृतीयक स्रोत में शामिल हो सकते हैं जहाँ पे डाटा को ऑर्गेनाइज किया जाए, उसे कंपाइल करके कुछ नए तरीके से रखा जाए, अलग तरीके से कुछ बनाया जाए, या फिर डाटा की इंडेक्सिंग की जाए, उसकी एक लिस्ट बनाई जाए। इस तरह के सोर्सेज जो है तृतीयक सोर्स में आते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल ऑफ टेरिटरी सोर्सेज। यहाँ पे कम से कम प्राइमरी और सेकेंडरी जो डाटा होता है वो बिग डाटा के रूप में होता है, काफ़ी विस्तृत फॉर्म में होता है, और उसे समराइज करने के बाद जो बनेगा उसे कह सकते हैं कि वह टेरिटरी डाटा है। लेकिन हम ऐसा नहीं कह सकते कि प्राइमरी, प्राथमिक और द्वितीयक स्रोतों से उपलब्ध जानकारी तृतीयक डाटा में आती है, ऐसा नहीं कह सकते। एग्जाम्पल में देखिए, examples of tertiary sources, dictionaries, encyclopedia may be consider secondary भी कहा जा सकता है एनसाइक्लोपीडिया को। Almanacs, fact book, Wikipedia, bibliography, Directories, guide book, manual, handbook और टेक्स्ट बुक। यहाँ पे देखिए, ध्यान करिए, मैनुअल्स लिखा हुआ है। तो नीति पत्रक क्या होता है? नीति पत्रक होता है सरकार का मैनुअल होता है, नीतियों को किस तरह से आगे चलाना है उसी का मैनुअल है। जैसे किसी मशीन का यूजर मैनुअल होता है, सरकार के लिए नीति पत्रक एक मैनुअल होता है कि हमें आगे अपना काम किस तरह से करना है, यह नीति पत्रक है, इसी को गवर्नमेंट का मैनुअल भी कह सकते हैं। तो इसे होना चाहिए, नीति पत्रक को टेरिटरी डाटा सोर्स में काउंट किया जाना चाहिए। गाइड बुक, जो बुक आपको गाइड करेगी आपको काम किस तरह से करना है, तो उससे में यही चीज़ है नीति पत्रक में। नीति पत्रक निर्धारित करता है कि आगे सरकार किस तरह से काम करेगी, या किसी भी संस्था का नीति पत्रक होता है वह संस्था के काम को निर्धारित करता है। तो हंड्रेड परसेंट टेरिटरी डाटा सोर्स में नीति पत्रक ही होना चाहिए। प्राथमिक और द्वितीयक स्रोतों से प्राप्त जानकारी को तृतीयक डाटा नहीं कहा जा सकता, क्योंकि तृतीयक डाटा तभी हो सकता है जब उसे एब्स्ट्रैक्ट, ऑर्गेनाइज, कंपाइल और डाइजेस्ट किया जाए। प्राथमिक और द्वितीयक स्रोतों से प्राप्त जानकारी को तृतीयक बोल देते हैं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। फिर अगर ऐसा बोल सकते हैं तो फिर प्राथमिक और द्वितीयक की जरूरत क्या है, सीधे तृतीयक ही बोल देते हैं ना सारे डाटा को। तो यहाँ पे देखिए मैंने आपको प्रूफ दिखा दिया यूनिवर्सिटी ऑफ मिनेसोटा की वेबसाइट से, तो इस पर भी आप क्लेम फाइल कर सकते हैं, इस पर आप ऑब्जेक्शन फाइल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्तर, ज्योग्राफी से। यह क्वेश्चन ही गलत है। आयोग द्वारा बताया गया है कि ऑप्शन वन सही है, यानी कि अलवांड इराक में होना चाहिए, आगाजारी ईरान में होना चाहिए। अब यहाँ पे आप देख लीजिए कि अलवांड को बताया गया है इराक में, जबकि अलवांड है ईरान में। मैं आपको प्रूफ दिखाता हूँ। ये देखिए, सर्च करने पे एक न्यूज़ मिली है N S energy business dot com से। Iran plan to double production at Alvand oil field offshore in Siri Island. तो अलवांड किसके अधिकार में है, कहाँ पे है? ईरान में है, जबकि बताया जा रहा है इराक में। प्रॉब्लम है कि अलवांड और आगाजारी दोनों ही ईरान में है, इसमें से कोई भी इराक में नहीं है। Alvand oil field is located 47 kilometre south west of Siri oil field and 25 kilometre west of near operational platform in Persian Gulf. कहीं पे भी आप नेट पे सर्च करिए, कहीं भी आप देख सकते हैं। और आगाजारी तो आप सभी जानते हैं, इसको देख लीजिए, विकीपीडिया से तुरंत मिल जाएगा। आगाजारी तेल क्षेत्र खुजिस्तान प्रांत में स्थित एक ईरानी तेल क्षेत्र है, ये भी ईरान में है। तो फिर अलवांड भी ईरान में है, आगाजारी भी ईरान में है, तो इराक तो होगा ही नहीं। फिर ये क्वेश्चन ही गलत है, क्योंकि इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं हो सकता है।
तो ठीक है फ्रेंड्स, ये रहे हमारे छः क्वेश्चन। मुझे लगता है कि आप सभी इस वीडियो से संतुष्ट होंगे और आपको जो भी इस पर एक्शन लेना है, जो आपको आंसर की पे OBJECTION फाइल करना हो, फिर तुरंत ही कर डालिए। मैं आपके सामने कोई बात रख सकता हूँ, लेकिन उस पर संतुष्ट और असंतुष्ट होना पूरी तरह से आपके ऊपर निर्भर है। तो ठीक है फ्रेंड्स, जो भी एक्शन लेना है आपको, जो भी करना है, नहीं करना है, वो आज ही कर सकते हैं। आज ही की डेट है आपके पास। आज की डेट यानी कि तीन जुलाई 2019, इसके आगे की डेट नहीं मिल सकती आपको OBJECTION फाइल करने के लिए। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching.